Hello everyone and welcome to onlyias। स्वागत है आप सभी का rapid current affairs revision series में। ये एक ऐसा इनिशिएटिव है जिसके अंदर हम लोग Prelims oriented important current affairs को बहुत स्पीड में रिवाइज करेंगे। अगर आपको लगता है कि इस टॉपिक से कोई भी इंपॉर्टेंट current affairs का टॉपिक छूट गया है तो आप कमेंट सेक्शन में हमें ज़रूर से बताएं, जिससे कि बाकी स्टूडेंट भी उन टॉपिक्स को पढ़ के एग्जामिनेशन हॉल में बैठे। तो चलिए डिस्कशन स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले जो इंपॉर्टेंट आर्टिकल वो बात करता है आईएनएस सुमेधा की। तो आईएनएस की फुल फॉर्म ज़रा पता आपको क्या है? आईएनएस मतलब होता है इंडियन नेवल शिप। सो जो भी नेवी की शिप होती है उसके आगे आप देखेंगे हमेशा आईएनएस लगा होता है। तो आईएनएस सुमेधा असल में इस्तेमाल किया गया था गल्फ ऑफ एडन में, जो कि पायरेसी के खिलाफ ऑपरेशन हुए थे उसके लिए। तो यहाँ हमारे लिए इससे रिलेटेड कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जो है कि पहले हमें पता होना चाहिए गल्फ ऑफ एडन कहाँ पर है और let's say strait of Hormuz कहाँ पर है, अरेबियन सी की जो प्राइमरी लोकेशन है वो आपको पता होनी चाहिए। तो जैसे गल्फ ऑफ एडन है ये आपको रेड सी और इंडियन ओशन के बीच का इलाका है, जहाँ पर आपको फिर ये इलाका यहाँ देखने में मिल सकता है इस मैप में। ये रहा गल्फ ऑफ एडन और ऊपर आपका स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज आता है जो गल्फ ऑफ ओमान के ऊपर है, यहाँ जो ईरान के पास आता है। तो गल्फ ऑफ एडन और गल्फ ऑफ ओमान के बीच में डिफरेंस आपको पता होना चाहिए कहाँ पे, अ, लोकेशन वाइज डिफरेंस है। पर जो हमारा कोर आर्टिकल वो आईएनएस सुमेधा की बात कर रहा है, जिसका इस्तेमाल सोमाली कोस्ट में किया गया था किस चीज़ के लिए? रोकने के लिए पायरेसी को, और जो वहाँ पे वेसल्स फंस गए थे उनको बचाने के लिए इसको भेजा गया था। अब दो जो स्ट्रेट्स हैं, जैसे यहाँ जो स्ट्रेट है इसका नाम क्या है? बब अल मंदेब, जो कि इस रीजन में ऐड करता है जो आगे जाके मेडिटेरेनियन से इसको जोड़ता है, और रेड सी और गल्फ ऑफ एडन को जोड़ ही रहा है। ये रेड सी, ये है गल्फ ऑफ एडन। यहाँ जो है इसका नाम क्या है? स्ट्रेट ऑफ बब अल मदेब, और ऊपर हमारा स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज आता है जो कि गल्फ ऑफ ओमान के पास आता है। तो ये बेसिक डिफरेंस आपको पता होना चाहिए। और यहाँ पर ये श-, ये शिप इंडियन नेवी का गया था रेस्क्यू ऑपरेशंस के लिए। तो ये असल में 2014 से आर्मी के पास है। असल में एक ऑफ शोर पेट्रोल वेसल है। पेट्रोल वेसल का काम होता है पेट्रोल करना, यानी घूमना फिरना और देखना कहाँ पे क्या सिक्योरिटी के इश्यूज हैं। और स्पेसिफिकली ओशन सर्विलेंस इसका एक इंपॉर्टेंट आस्पेक्ट है इसके काम का, जिसमें पेट्रोलिंग रिक्वायरमेंट्स और सर्विलेंस को देखता है। तो हमारे लिए एक इंपॉर्टेंट चीज़ है क्या है, आईएनएस सुमेधा कहाँ गया था, किस रीजन में रेस्क्यू के लिए गया था। और ये असल में मिडल ईस्ट के पास गल्फ ऑफ एडन की बात मैंने पहले ही कर रखी है, जहाँ पर, अ, कई सारे चोक पॉइंट्स हैं। चोक पॉइंट्स का मतलब क्या होता है ये देखते हैं। ये जो इलाके जहाँ पर ये स्पेस इतना छोटा है कि आप कोई शिप्स यहाँ लगाएं तो इस इलाके को चोक कर सकते हैं, फिर यहाँ मूवमेंट रुक सकती है टैंक्स की, वेसल्स की, टैंकर्स की, आई मीन कॉमर्शियल व्हीकल्स की, कॉमर्शियल शिप्स की, व्हीकल्स मतलब शिप्स यहाँ मूव करते हैं। तो जो ऐसे इलाके, समुद्री इलाके जिनको आप बंद कर सकते हैं, जिनको चोक कर सकते हैं, वो कहलाते हैं चोक पॉइंट्स। तो बहुत इंपॉर्टेंट चोक पॉइंट्स हैं यहाँ आसपास दो, एक तो ये गल्फ ऑफ एडन के पास, ऊपर गल्फ ओमान के पास, स्ट्रेट ऑफ मलक्का के पास। तो ऐसे जो एरियाज़ हैं जिनको बंद किया जा सकता है, जिसका बहुत बुरा प्रभाव या बड़ा प्रभाव हो सकता है ट्रेड कम्युनिकेशन लेन्स के ऊपर में, वो होते हैं चोक पॉइंट्स। ये हो गई बात आईएनएस सुमेधा की और गल्फ ऑफ एडन की। और इसके बाद हम बढ़ते हैं जो इंडियन नेवी का एक जो नया upgraded high flash high speed diesel launch हुआ है उसके बारे में। तो ये असल में जो इंडियन ऑयल कोऑपरेशन ने इसको बनाया और हमारे काम की चीज़ें यहाँ क्या, किसने ये हाई क्लास डीजल शुरू किया है, किस चीज़ के लिए है ये। तो नेटो क्लास डीजल है जो थोड़ा हायर ग्रेड डीजल होता है जिसमें सल्फर की मात्रा आम डीजल के मुकाबले कम होती है। सल्फर की मात्रा कम होगी तो वो ज़्यादा कंबस्ट कर पाता है। नॉर्मली जो फ्यूल जलता है उसको कंबशन के लिए स्पीड, कंबशन की स्पीड होती है जो इंक्रीज होती है अगर आपके उसमें सल्फर कम हो तो। तो ये हाई क्लास डीजल है जो किस कंपनी ने बनाया है, तो इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन ने बनाया है। जो कौन यूज़ करेगा, तो इंडियन नेवी यूज़ करेगी। ये हमें ऑप्शन में एलिमिनेट करने में मदद करेगा। और इसका खास बात क्या है, इसका जो सीटेन नंबर है सबसे ज़्यादा है मरीन डीजल फ्यूल के मुकाबले में। सीटेन नंबर बढ़ने से क्या होता है कि कितनी ज़्यादा स्पीड से आपका फ्यूल कंबशन हो पाता है और बहुत ही कम इन्वायरमेंटल इम्पैक्ट होता है इसका, क्योंकि इसमें सल्फर कंटेंट कम होता है। अगला आर्टिकल बात कर रहा है के नाइन वज्र टी गन्स के बारे में। तो टैंक की गन्स हैं जो हमें पता ही है, और ये जो किस कंपनी द्वारा बिल्डअप है, क्योंकि मेड इन इंडिया है तो एल एन टी इसको बनाती है। लेकिन वज्र टी गन्स की खास बात यह है कि ये एक सेल्फ प्रोपेल्ड हाउइट्जर्स हैं, और क्योंकि ये इंडिया का जो बाय ग्लोबल और एक्ट लोकल की मुहिम है उसके अंतर्गत है, क्योंकि ये नॉर्मली जो है वो साउथ कोरिया से पहले मंगाए गए थे दस ये जो गन्स हैं, और उसके बाद इंडिया में भी इसको मैन्युफैक्चर किया गया एल एन टी के साथ कोलेबोरेशन में, राइट। और ये बन रहे हैं हजीरा गुजरात में। तो के नाइन वज्र टी गन्स जो है क्या खास बात है, जैसे मैंने बताया सेल्फ प्रोपेल्ड हाउइट्जर है। हाउइट्जर क्या होती है भाई, हाउइट्जर जो आपकी जो शॉर्ट गन है जो शेल्स को फायर करती है। तो खास बात यह है हाउइट्जर की स्पीड थोड़ी ज़्यादा होती है जब ये प्रोजेक्टाइल अटैक करती है, मतलब इसमें कुछ गोले लगे होते हैं ऑब्वियसली जो दुश्मन के इलाके में जाके विस्फोट करते हैं। प्राइमरी कंसर्न ये है इसका जो है जो इम्पोर्ट है शुरुआत में साउथ कोरिया के साथ हुआ है, तो ये साउथ कोरियन ओरिजिन का एक गन है, ना कि रशियन या फिर अमेरिकन या इजरायली जो हम नॉर्मली पढ़ते हैं या जानते हैं। तो ये खास बात है। के नाइन वज्र टी गन्स बेसिकली कोरियन था, जिसको बाद में इंडिया में भी मैन्युफैक्चर करना स्टार्ट किया गया है एल एन टी के साथ, राइट। फिर बात आती है कोस्ट गार्ड की एनी बेसेंट की एक इस बार इंडक्शन हुआ है चेन्नई में। तो एनी बेसेंट क्या है, तो असल में एक कोस्ट गार्ड शिप है। और कोस्ट गार्ड शिप्स क्या करते हैं, तो ऑब्वियसली जो हमारी कोस्ट लाइन है उसकी सुरक्षा करना इनका काम होता है। और जो एनी बेसेंट है इसकी खास बात यह है कि प्रियदर्शनी क्लास की ये पेट्रोल वेसल है और ये पूरी तरह से इंडिया में डिज़ाइन की गई थी, कमीशन की गई थी कोलकाता के पास जो किंदरपुर डॉक है वहाँ पर। कम्युनिकेशन इक्विपमेंट सेंसर्स में लगे होते हैं जो मैरीटाइम ऑपरेशंस जो भी होते हैं, चाहे वो रेस्क्यू के हो, पेट्रोलिंग के हो, जो गश्त लगानी होती है वो सारे काम ये करती हैं। तो ये है coast guard ship Annie Besant. अगला I N S Karanj. I N S Karanj की खास बात यह है कि एक स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है। स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन कौन सी होती है, हमने पहले भी डिस्कस की हुई है। वो सबमरीन्स होती हैं जो कि फ्रेंच बेस्ड होती हैं और ये डीजल इलेक्ट्रिक सबमरीन है। और क्योंकि इंडिया का जो प्रोजेक्ट 75 है उसका ये पार्ट है। अब प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत क्या बात होती है, पहले प्रोजेक्ट 75 जानने से पहले एक बार करंज को कवर कर लेते हैं। आईएनएस करंज जो है ये किस क्लास की है, तो स्कॉर्पियन क्लास है, मतलब इलेक्ट्रिक डीजल सबमरीन है। और इसका इस्तेमाल किया जाएगा किस चीज़ के लिए, ऑब्वियसली इंडिया की सेफ गार्डिंग के लिए, इन सब चीज़ों के लिए। तो करांज जैसे मैन्युफैक्चर हो रही है तो ये मझगांव डॉक पर मैन्युफैक्चर हो रही है मुंबई के पास। और ख़ास बात यह है कि इसमें एयर इंडिपेंडेंट प्रोपल्शन सिस्टम होता है जो कि नॉर्मली स्कॉर्पियन क्लास के सबमरीन्स में देखा जाता है, तो ज़्यादा देर तक पानी के नीचे ये रह सकती हैं। अब बात आई जो मैंने आपको बोला ये प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत है, तो क्या है पी सेवेंटी फाइव यानी प्रोजेक्ट 75? तो प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत ये फैसला किया गया था कि हम अपने खुद के सबमरीन्स बनाएंगे state of art independent setup के थ्रू। तो उसके तहत एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल बनाया गया था दूसरे देशों के साथ भी कि आप या तो टेक्नोलॉजी ट्रांसफ़र करें या फिर हमारे साथ कोलेबरेट करें। तो इसके अंतर्गत कलवेरी, कंदेरी, करनाज और वश वशगीर जैसी जो सबमरीन्स हैं वो बनाई गई थी, राइट। ये हो गई आपकी प्रोजेक्ट 75 की कहानी, और जिसमें ये जो है वो I N S Karanj है, इसी के अंतर्गत आता है, जो कि स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है। इसमें भी जो आप देखिए जो फ्यूल सेल का मॉड्यूल है वो इंडियन है, डीआरडीओ ने इसको मैन्युफैक्चर किया। और बाकी सबमरीन जो मैंने बोला वेला, वलगीर और वक्शीर जो अभी बन रहे हैं, मैन्युफैक्चर होने वाले हैं। अगेन ये सब किसके अंतर्गत आते हैं, प्रोजेक्ट 75। तो अगर आपसे पूछा जाए प्रोजेक्ट 75 किससे रिलेटेड है, तो इंडियन नेवी के सबमरीन इंडिजनाइजेशन मिशन से ये सम्मिलित है। इसका 75 आई भी कहते हैं। और इसमें कहानी यही थी कि पांच जो है ओरिजिनल इक्विपमेंट मैन्युफैक्चरर्स को शॉर्टलिस्ट किया गया था कि कैसे वो और ज़्यादा इंडिया के सबमरीन्स को हम जितना ज़्यादा इंडिजनाइज कर सकें, जितना उसको देसी टेक्नोलॉजी और कंपनीज को उसमें इन्वॉल्व कर सकें, उससे रिलेटेड था। और ये एक स्ट्रेटेजिक पार्टनरशिप मॉडल्स होगी अलग अलग कंपनीज के साथ, जैसे फ्रेंच बेस्ड मॉडल है स्कॉर्पियन वाली और अकूला क्लास रशियन सबमरीन्स होती हैं, तो इन सभी के साथ पार्टनरशिप की गई है इस प्रोजेक्ट के अंतर्गत। अगला, जैसे हमने ऊपर भी देखा करांज, इससे मिलते जुलते नाम का एक है शरांग। तो शरांग असल में एक आर्टिलरी गन है और जो इंडिया की ऑर्डिनेंस फैक्ट्री बोर्ड है उसने शरांग इंडियन आर्मी को सौंप दिया है। अब खास बात, शरांग इज़ कम्प्लीटली इंडिजिनस, देसी है ये और आर्टिलरी गन है, तो obviously artillery gun shell fire shells fire करने के काम आती है। तो अगर खासतौर पे बॉर्डर के इलाकों में जब पाकिस्तान के ऊपर या फिर चाइना के साथ हमारे विवाद चल रहे होते हैं तो वहाँ इसका इस्तेमाल किया जा सकता है। और ये आर्मी की लॉजिस्टिक टेल का बहुत बड़ा हिस्सा होती है, कवर भी प्रोवाइड करती है। इसके अलावा शरांग के अलावा एम सेवेंटी सेवन हाउइट्जर हैं जो कि यूएस से मंगाए गए, के नाइन वज्र टी गन्स हैं जो कि हमने साउथ कोरिया से मंगाई, इससे पहले बोफोर्स और धनुष जैसे अलग अलग आर्टिलरी गन्स हैं। तो यहाँ इंपॉर्टेंट ये है कि आपको ये पता रहे कि शरांग इज़ इंडियन, देन जो M seventy, M triple seven है वो कहाँ की है, या के नाइन कहाँ की है, ऐसे कुछ क्वेश्चन आ सकते हैं। सो एक बेसिक कर्जरी आपके पास एक टेबल अगर आप बना लें इस चीज़ को देखते हुए कि कहाँ पे कौन सी गन्स आ रही हैं, क्योंकि स्पेसिफिकली अभी आपको सब कुछ याद रखना कितनी उसमें कैवलरी लगती है, क्या कहाँ कहाँ इस्तेमाल होता है, थोड़ा लेंदी हो जाएगा, पर आपको इतना पता होना चाहिए कौन से ओरिजिन की गन कहाँ है, और जो इंडिया में मैन्युफैक्चर्स हैं, मैन्युफैक्चर्ड है वो तो ज़्यादा ही इंपॉर्टेंट हो जाती है। अब इसी से रिलेटेड एक न्यूज़ है, इंटीग्रेटेड डिफेंस वेपन सिस्टम। तो ये यूएस ने अप्रूव कर दिया है कि वो इंडिया को अब बेच सकते हैं इंटीग्रेटेड डिफेंस वेपन सिस्टम। तो इसके अंतर्गत क्या होगा कि पूरी एक तरह से आप जो अपनी किसी भी सिटी को प्रोटेक्ट, प्रोटेक्ट कर सकते हैं एयर डिफेंस के थ्रू। नॉर्मली वॉशिंगटन डीसी के आसपास अमेरिका इसका इस्तेमाल करता है, जिसमें लॉन्चर्स होंगे, लेयर्ड सिक्योरिटी सेटअप होता है। तो इंडिया खुद का भी अश्विन वाला प्रोग्राम लॉन्च कर रहा है, जो कि इंडिया का देसी भी एक एयर डिफेंस सिस्टम है। तो यूएस वाला थोड़ा ज़्यादा इफेक्टिव है इन टर्म्स ऑफ, क्योंकि इसमें आपका मीडियम और लॉन्ग रेंज में एयर टू एयर मिसाइल की सिक्योरिटी होती है, स्टिंगर मिसाइल्स होती हैं, थ्री डी रडार्स होते हैं, फायर डिस्ट्रीब्यूशन सेंटर होता है। तो एक ओवरऑल बड़े लेवल पे ये प्रोटेक्शन सिस्टम है। हमारे लिए अभी इंपॉर्टेंट क्या है, क्या ये बात है, क्या करता है ये, और कहाँ यूज़ में लाया जा रहा है, किसने इसको मैन्युफैक्चर किया है या कौन इसको डिज़ाइन कर रहा है। तो एक नॉर्वेजियन कंपनी है और रॉयल नॉर्वेजियन एयरफोर्स के लिए प्राइमरी एफर्ट के साथ ये काम कर रही है यूएस की। तो ये अगर ऑप्शन है तो आपको पता होना चाहिए। इसके बाद राद टू मिसाइल है जो पाकिस्तान ने इसका फ्लाइट टेस्ट किया है, एक न्यूक्लियर कैपेबल क्रूज मिसाइल है और 600 किलोमीटर रेंज की है, और इनका दावा है कि ब्रह्मोस की तरह इसको डेवलप कर रहे हैं। तो राद टू मिसाइल जो है वो पाकिस्तान बना रहा है। Again nuclear capable cruise missiles है। क्रूज मिसाइल्स क्या होती हैं, जो गाइडेड होती हैं, जो बैलिस्टिक मिसाइल्स होती हैं वो ऊपर छोड़ते हैं फिर वो आगे गिरती हैं। क्रूज मिसाइल को आप ऐसे गाइड कर सकते हैं, वो जाके टारगेट पे हिट करते हैं। इंडिया के ब्रह्मोस के मुकाबले इसका वो खड़ा करना चाह रहे हैं। उसके बाद बात आती है सी हॉक हेलीकॉप्टर्स की। तो कैबिनेट ने मंजूरी दे दी है कि इंडिया सी हॉक हेलीकॉप्टर्स यूएस से खरीदेगा। सी हॉक हेलीकॉप्टर्स की खास बात यह है कि मल्टी मिशन मैरीटाइम हेलीकॉप्टर्स होते हैं, मतलब आपको रेस्क्यू करना है या फिर अटैक हेलीकॉप्टर्स का काम भी कर सकते हैं। और ये किसके द्वारा मैन्युफैक्चर किए जाते हैं सी हॉक हेलीकॉप्टर्स, तो लॉकहीड मार्टिन की तरफ से। लॉकहीड मार्टिन असल में बहुत से शिप्स और बहुत से सिक्योरिटी सिस्टम्स को डेवलप करता है, तो ये भी उन्हीं की एक, अ, सेटअप, एक सेटअप की गई एक, अ, हेलीकॉप्टर्स है। ख़ास बात, इसमें एंटी सबमरीन वॉरफेयर की भी कैपेसिटी होती है कि अगर सबमरीन है तो उसको मार के गिरा सकता है, क्योंकि इसके अंदर मार्क 52 और मार्क 54 नामक एंटी सबमरीन मिसाइल्स होते हैं। तो ये याद रखिए, इसके अंदर एंटी सबमरीन कैपेसिटीज़ भी हैं, anti fifty, mark 54 anti submarine torpedoes होते हैं, टॉर्पीडोज पानी के अंदर जाकर आपकी सबमरीन्स को गिरा सकते हैं। तो ये खास बात है सी हॉक हेलीकॉप्टर्स की। तो सी हॉक असल में समुद्री जो हॉक्स होते हैं, एक चिड़िया, बाज जिसे कह सकते हैं या चील, उस तरह की जो चिड़ियाँ होती हैं उसी का एक स्वरूप है ये हेलीकॉप्टर की। बिल्कुल आप सी सरफेस के ऊपर उड़ते हुए और सबमरीन्स पर भी अटैक कर सकते हैं। तो मल्टी मिशन हेलीकॉप्टर मॉड्यूल्स हैं ये सी हॉक्स, यूएस से लिए जा रहे हैं इंडिया के द्वारा। अगला बुलेट रेसिस्टेंट जैकेट्स के बारे में बात है, जो इंडियन मिनिस्ट्री ने बोला था कि अब इंडिया भी ये जैकेट्स खरीदेगी और यूएस, यूके, जर्मनी जैसे खुद के अपने स्टैंडर्ड के जैकेट्स इंडिया के होंगे। इंपॉर्टेंट बात यह है कि ये मेक इन इंडिया इनिशिएटिव्स के अंदर बनाए गए हैं, बुलेट रेसिस्टेंट है। नॉर्मली जो इंडिया यूज़ करती है वो सारे बॉटअप होते हैं, ये देसी भी बनाए जाएंगे और इंडिया रेयर कंट्रीज़ में होंगी जो ऐसा बनाएंगे। यहाँ हमारे लिए इंपॉर्टेंट इतना है कि इंडिया में कैपेसिटीज़ डेवलप हो रही हैं कि ये खुद के हाई लेवल के जैकेट्स बुलेट रेसिस्टेंट बना सकें, बुलेट प्रूफ जिसे हम आम भाषा में कहते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है हाइपरसोनिक वेपन्स के बारे में। सबसे इंपॉर्टेंट बात, हाइपरसोनिक होती क्या चीज़ है भाई? एक होती है सुपरसोनिक, आपने सुना होगा, एक होती है सबसोनिक और फिर होती है हाइपरसोनिक। सबसोनिक वो स्पीड है जब आप आवाज़ की गति से कम जा रहे होते हैं। जब आवाज़ की गति के बैरियर को ब्रेक कर देते हैं, यानी वन मैक से ऊपर की आपकी स्पीड होती है, तब आप होते हैं supersonic, you go beyond the voice of sound. उसके बाद फाइव मैक से ऊपर जब कोई चला जाता है तो उसे कहते हैं हाइपरसोनिक। और डीआरडीओ इंडिया के हाइपरसोनिक वेपन सिस्टम्स के ऊपर काम कर रहा था जो पाँच गुना से ज़्यादा तेज़ होंगे स्पीड ऑफ साउंड से। तो ये ज़्यादा मात्रा में आपके न्यूक्लियर पेलोड्स को ले जा पाएंगे और अभी तक जो इमेजिन नहीं थी उससे ज़्यादा स्पीड पे काम कर पाएंगे। तो इंडिया काम कर रहा है, डीआरडीओ भी इसके ऊपर रिसर्च कर रहा है। तो व्हाट इज़ हाइपरसोनिक, आपको आइडिया लग गया होगा। देन इससे रिलेटेड एक न्यूज़ है आईसीजीएस वरद के बारे में। तो आईसीजीएस वरद यानी आईसीजीएस की फुल फॉर्म क्या होती है? इंडियन कोस्ट गार्ड, ठीक है, इंडियन कोस्ट गार्ड की ऑफशोर व्हीकल है, वेसल है वरद। तो किस लिए काम करेगी भाई? पेट्रोलिंग करेगी और बाकी जो नॉर्मल मिशंस होते हैं वो पूरे करेंगी। किसके साथ इसको बनाया गया है? तो एल एन टी ने इसको डिज़ाइन किया है और मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के साथ उनका कॉन्ट्रैक्ट था। इसको जहाँ डिप्लॉय किया गया है वो पैराद्वीप उड़ीसा में। अगेन वरद क्या है ये आपको आइडिया होना चाहिए कि कोस्ट गार्ड वेसल है, तो थोड़ा डिफ्रेंशिएशन आपको पता होना चाहिए कोस्ट गार्ड के कौन से इंपॉर्टेंट शिप्स हैं जो अगर न्यूज़ में रहे हैं, कहीं रेस्क्यू मिशन हुआ है, तो वो थोड़ी जानकारी इंपॉर्टेंट हो जाती है। फिर एक आर्टिकल बात करता है लाइट मशीन गन्स की। मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने इजरायली वेपन इंडस्ट्रीज के साथ साइन किया है एक कॉन्ट्रैक्ट जिसके तहत इंडिया इसराइल से लाइट मशीन गन्स इंपोर्ट करेगा, जो कि इंडिविजुअल सोल्जर्स उसको इस्तेमाल कर सकते हैं बिना किसी इन्फेंट्री सपोर्ट के। तो इसमें ऑटोमेटिक और कई तरह के मशीन गन्स का इस्तेमाल किया जाएगा। अगेन मशीन गन के कॉन्ट्रैक्ट किस देश के साथ किए गए? तो इसराइल के साथ। पहले हमने देखा जो टी नाइन गन्स थी वो किस कंट्री के साथ थी? साउथ कोरिया के साथ। हमारा जो एम ट्रिपल सेवन हाविट्जर थे वो किसके साथ थे? तो वो यूएस के साथ। तो इस तरह की थोड़ी बहुत क्लैरिटी आपको होनी चाहिए। एक और चीज़ न्यूज़ में थी Patriot air defence missiles. Again air defence system है जो यूएस ने बहुत पहले बनाया था। इराक में जब वो थे तब उन्होंने इसको इस्तेमाल वहाँ किया था कि हम टेररिस्ट थे, हम जो अटैक, रॉकेट अटैक कुछ वहाँ के टेररिस्ट ऑर्गेनाइजेशन करते थे, उससे इराक को प्रोटेक्ट करने के लिए। तो ये long range all altitude all weather air defence system था। लेकिन प्रॉब्लम इसके साथ ये थी कि जैसे हमें पता आयरन डोम इसराइल में काफ़ी सक्सेसफुल हुआ था, उतने सक्सेसफुल और उतने प्रिसाइज नहीं था ये एयर डिफेंस सिस्टम। तो इसलिए उसके बाद अमेरिका ने एक और डेवलप किया। पर primarily what is Patriots? Patriots an air defence system किसका है? यूएस का है। और ऑल वेदर डिफेंस सिस्टम था जो ईरान में, इराक में लगाया था इन्होंने, ईरान के खिलाफ जो वहाँ से बमबारी हो रही है उसको रोकने के लिए इसराइल में भी सेटअप किया गया था।
इंटरसेप्ट करने के लिए। और इसी से रिलेटेड दो तीन चीज़ें हैं, आयरन डोम जो इसराइल का अपना खुद का एयर डिफेंस सिस्टम है, देन देयर इज़ फलक जो कि ईरान का एयर डिफेंस सिस्टम है। अब क्योंकि हम यूएस की ही बात कर रहे हैं तो यूएस इंडिया मिसाइल डील एक हुई थी जिसके तहत बात हुई थी कि इंडिया ऑलमोस्ट 92 मिलियन डॉलर्स की इंडिया को मिसाइल सेल करेगा, जिसमें हारपून जो मिसाइल है और वो इक्विपमेंट्स बेचे जाएंगे, जो कि जो पेट्रोल एयरक्राफ्ट होता है बोइंग का उसमें लगाया जा सकता है, जिससे इंडिया की एंटी सरफेस वॉरफेयर बढ़ेगी सी लेन्स के मुकाबले। इसका इस्तेमाल किया जाएगा किस चीज़ के लिए, जो आपकी सी लेवल्स हैं वहाँ पर डिफेंस प्रोवाइड करने के लिए। अगला आर्टिकल बात करता है आईसीजीएस सचेत के बारे में। सचेत मतलब क्या होता है? सचेत हो जाइए, सावधान हो जाइए। और जैसे पता है कोस्ट गार्ड का ये शिप है, आईसीजीएस का मतलब ये हो गया। तो दो इंटरसेप्टर बोट नई लगाई गई है आईसीजीएस सचेत के द्वारा, जो कोशिश करेगा पहली बार इंडिया में बना हुआ टोटली गोवा शिपयार्ड पे बनाया गया ये एक आईसीजीएस का शिप है। और क्या काम करेगा भाई, तो पॉल्यूशन कंट्रोल से लेके रेस्क्यू मिशन से लेके पेट्रोलिंग का काम सब ये दिखेगा। और इसका यूज़ कोविड नाइन्टीन के दौरान बहुत ज़्यादा मात्रा में किया गया था। जब हमने कवर किया ही तो अब देख लेते हैं आईसीजीएस के बारे में, यानी इंडियन कोस्ट गार्ड के बारे में। इंडियन कोस्ट गार्ड 1978 में स्टैब्लिश किया गया था। किसके अंदर आएगा? अगेन अंदर मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस आएगा। इसका काम है जो इंडिया का एक्सक्लूसिव इकोनॉमिक जोन है, जो कंटीजियस जोन है, उस पर नज़र रखना और उसकी से, सेफ गार्डिंग करना। मरीन मरीन एनवायरनमेंट की प्रोटेक्शन भी इनकी जिम्मेवारी होती है। और ये कोऑर्डिनेटिंग अथॉरिटी है कि अगर कोई ऑयल स्पिल हो गया तो उसको कैसे कंट्रोल किया जाए। तो ये क्लैरिटी होनी चाहिए कि अगर आपको ऑप्शन में आ जाए कि जो इंडियन कोस्ट गार्ड है ये क्या मरीन सिक्योरिटी कवर करता है, क्या एनवायरनमेंट प्रोटेक्शन को कवर करता है नहीं, सो वो सारे आस्पेक्ट इसके अंदर इंक्लूड होंगे। अगला आर्टिकल बात कर रहा है आईएनएस सुकन्या के बारे में। सुकन्या ने 80 दिन का अपना लंबा सा एक टूर पूरा किया, एंटी पायरेसी मिशन पे गए थे ये गल्फ ऑफ एडन के पास। हमने ये एरिया पहले ही देखा, गल्फ ऑफ एडन कहाँ पर है, गल्फ ऑफ ओमान कहाँ पर है, बाब मलदेब कहाँ पर है, स्ट्रेट ऑफ हॉर्मस कहाँ पर है। तो ये रीजन में आपका ये गया था गल्फ ऑफ एडन के पास। और जो ऑपरेशन था, जिस ऑपरेशन में ये शिप गई थी उसका नाम था निस्तार, और एक ह्यूमैनिटेरियन मिशन था ये जिसके तहत ये डिज़ास्टर रिलीफ वगैरह प्रोवाइड कर रहे थे किस कंट्री को, तो यमन का जो स्कोट्रा आइलैंड है वहाँ। तो यमन नॉर्मली आप इमेजिन करते हैं यहाँ है यमन, लेकिन स्कोट्रा आइलैंड ये है, ये जो ये जो आइलैंड है इधर इसे कहते हैं स्कोट्रा आइलैंड। यहाँ पर भी ये शिप गया था which was INS Sukanya. और एक और जो मिशन रेस्क्यू का हमारा हाल फिलहाल में इसी रीजन में हुआ था वो था ऑपरेशन संकल्प। संकल्प हुआ था स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज में जो यहाँ पर है, तो संकल्प यहाँ हुआ था। और यहाँ इधर जो हुआ था वो क्या नाम था उसका, उसका नाम था operation Nistar. Nistar again humanitarian mission था और ये भी संकल्प भी हमारा इस तरह का एक ऑपरेशन था स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज में हुआ था। दोनों के डिफरेंस कहाँ का लोकेशन है और कौन से मिशन वहाँ भेजे गए थे, इसमें जानकारी बड़ी इंपॉर्टेंट है। तो जब हम बात कर रहे हैं तो आ जाते हैं आईएनएस सुकन्या पे, जिसको भेजा गया था पेट्रोल ड्यूटी पे और जिसका काम ह्यूमैनिटेरियन और असिस्टेंस और डिजास्टर रिलीफ के लिए किया गया था इस मिशन में। ये बनी है गोवा शिपयार्ड में और 2013 से इंडियन नेवी के साथ है। Again naval offshore patrol vessel है जिसका मल्टीपल इस्तेमाल होता है।
क्या इस्तेमाल होगा या फंक्शंस में आप पढ़ सकते हैं। फ्लीट को सपोर्ट करना, कोस्टल ऑफशोर पेट्रोलिंग करना, ओशन सर्विलेंस, एस्कॉर्ट ड्यूटीज़ और कभी-कभी ह्यूमैनिटेरियन या फिर इवैक्यूएशन ड्यूटीज़ भी निभाते हैं। सदर्न नेवल का नेवल कमांड का ये पार्ट है which is I N S Sukanya. तो जैसे मैंने बताया ऑपरेशन निस्तार में ये पार्ट थे और एक और ऑपरेशन जो था संकल्प, जहां अगेन आई एन एस सुकन्या गई थी और साथ में ऑपरेशन संकल्प के अंतर्गत जो कहाँ हुआ था स्ट्रेट ऑफ हॉर्मुज में, वहाँ भी इसका, इसकी भागीदारी रही थी। अगला आर्टिकल बात करता है थाड डिफेंस सिस्टम के बारे में, terminal high altitude area defence system. और ये अगेन यूएस का एरिया डिफेंस सिस्टम है जो कि चाइना जिसको लेके ऑब्जेक्ट कर रहा है कि यूएस ये जो थाड मिसाइल सिस्टम है ये साउथ कोरिया में लगा हुआ, तो उसके खिलाफ कि भाई हमारे स्ट्रेटेजिक एरिया ऑफ कंसर्न में ये थाड सिस्टम काम कर रहा है। हमारे लिए ये क्वेश्चन यूपीएससी में पहले आ भी चुका है, थाड क्या है, क्या काम है इसका। तो अगेन थाड की खास बात यह है एयर डिफेंस में कि ये स्पेस बेस्ड भी एयर डिफेंस प्रोवाइड करता है, कि स्पेस बेस्ड सैटेलाइट तो हुए हैं, ग्राउंड बेस्ड जो रडार सिस्टम होते हैं वो तो है, होते ही हैं, स्पेस बेस्ड सेटअप भी इसके अंदर है कि अंतरिक्ष से भी सैटेलाइट दागे जा सकते हैं, सैटेलाइट से, अ, मिसाइल्स जो अगर कोई मिसाइल आपकी तरफ बढ़ रहा है तो स्पेस से भी उसको डिस्ट्रॉय किया जा सकता है, ये एस्पेक्ट भी इसमें है। अगेन थाड किसने बनाया है तो लॉकहीड मार्टिन ने अगेन इसको, अ, बनाया है और इसमें स्पेस बेस्ड, ग्राउंड बेस्ड और इंफ्रारेड सेंसर्स तीनों बने हुए हैं ताकि फुल सिक्योरिटी कवर एक तरह का प्रोवाइड किया जा सके। ग्राउंड बेस्ड, स्पेस बेस्ड और सेंसिंग विद इंफ्रारेड कैपेसिटी सब इसके अंदर होती है। विच इज़ थाड किस कंट्री का है, क्या इसकी यूटिलिटी है, कहाँ कहाँ पे ये लगा हुआ है, तो यूरोप में है, एशिया में है, साउथ कोरिया में ऑब्वियसली है ही। इंडिया को ऑफर किया गया था थाड, यूएस इंडिया नॉर्मली थाड के बजाय एस फोर हंड्रेड ट्रायम्फ जो जो रशिया का एयर डिफेंस सिस्टम है, इंडिया ने उसको खरीदने की बात चल रही है। तो यूएस कोशिश कर रहा था कि इंडिया वो खरीदने के बजाय थाड खरीदे, लेकिन थाड ऑलरेडी जो यूएसए है वो केवल नेटो या जो उनके एलाई कंट्रीज हैं उनको ही बेचता है, तो वहाँ पे कई सारी बातें चली थी। तो थाड इससे पहले यूएई में, गुआम में, इसराइल में और रोमानिया में डिप्लॉय किया जा चुका है। किस चीज़ के काम आता है, anti ballistic missile defence system है, कौन मैन्युफैक्चर कर रहा है, किस कंट्री का है, क्या ऑपरेशन और क्या स्पेशलिटी है, ये हमने डिस्कस कर ली। अगला जो आर्टिकल है वो बात कर रहा है एडवांस टॉर्पीडो डिकॉय सिस्टम मरीच के बारे में। मारीच रामायण में काफ़ी फेमस एक कैरेक्टर था जो रूप बदल सकता था। तो मारीच असल में जो ये है, ये क्या करेगा भाई, ये डीआरडीओ ने डेवलप किया है, जो कि डीआरडीओ की लैब है एक naval science and tech laboratory. उसने इसका काम है कि भाई जहाँ भी ये डिटेक्ट कर सकता है मारीच की तरह कि भाई कहाँ पे कौन सा टॉर्पीडो आ रहा है, कौन सी सबमरीन है, उसको डिटेक्ट करके लोकेट करके उसको न्यूट्रलाइज कर सकता है, अटैक करके तबाह कर देगा। तो वो केपेबल है डिटेक्ट करने का, लोकेट करने का और इनकमिंग टारगेट को डिस्ट्रॉय करने का। तो ये एक इंपॉर्टेंट रोल है मरीज का। तो काउंटर मेजर ऑपरेशन में काम आएगा अगर किसी के खिलाफ आपको जाना है तो।
तो इसकी खास बात यह है कि इसमें एक एटीडी का कॉन्सेप्ट है कि पहले ये डिटेक्ट करता है, फिर कंफ्यूज करता है और तब डाइवर्ट करता है टॉर्पीडो अटैक्स को। शिप की तरफ मान लीजिए कोई अटैक आ रहा है तो ये उसको बताएगा कि नहीं भाई शिप यहाँ नहीं, शिप तो कहीं और है, या फिर शिप को मूव करेगा दूसरी तरफ और वो मिसाइल मिसडायरेक्ट हो जाएगी और उसके बाद टॉर्पीडो को ये डिस्ट्रॉय कर देगा। तो ये कैपेसिटी है किसमें? मारीच में। मारीच क्या है? एडवांस टॉर्पीडो डिकॉय सिस्टम। अगर सबमरीन से टॉर्पीडो अटैक किया है तो उससे डिफेंड करेगा शिप को। इंडियन नेवी का ये पार्ट है। ये हो गई बात इसकी। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं न्यू डिफेंस वेपन्स अप्रूवल की, जो कि डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल ने हाल ही में बोला है कि भाई वो कुछ नई नई चीज़ें आर्मी नेवी एयरफोर्स के लिए ख़रीदने वाले हैं, उसको लेके कौन कौन से जो प्रपोजल्स हैं, किस तरह पर उस पर काम किया जाएगा। और ऑलमोस्ट उनचालीस हज़ार करोड़ या उनतालीस हज़ार करोड़ का ये प्रोजेक्ट है, प्रपोजल है, जो कि इंडिया कुछ एक्विजिशन करेगा इंडियन इंडस्ट्री से और कुछ रशिया से। तो इसके अंतर्गत जो इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं, जैसे पिनाका एम्यूनिशन है, ये all weather indirect fire free flight artillery rocket system है। अगेन क्या है? आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम, और इसमें मल्टी बैरल सपोर्ट है। डीआरडीओ ने डेवलप किया है। पिनाका कहाँ डेवलप हो रहा है? इंडिया में डेवलप हो रहा है, डीआरडीओ डेवलप कर रही है। ऑल वेदर क्या है भाई? आर्टिलरी रॉकेट सिस्टम है ये। Again Astra missile beyond visual range की एक एयर टू एयर मिसाइल है। आपसे ये पूछा जा सकता है बियॉन्ड विजुअल रेंज है या विजुअल रेंज में, तो बियॉन्ड विजुअल रेंज है, एयर टू एयर मिसाइल है। डेवलप किया है अगेन डीआरडीओ ने, ऑल वेदर और नाइट कैपेबिलिटी के साथ है। अराउंड 70 किलोमीटर्स की इनकी रेंज होती है। अगेन कंफ्यूज यहाँ लोग ऐसे होते हैं कि वहाँ 700 किलोमीटर का ऑप्शन दे दिया जाएगा, तो अस्त्र मिसाइल की रेंज 70 किलोमीटर्स की है, ना कि 700 या 800 किलोमीटर्स की। It's a not a long range missile. इसके अलावा मिग 29 फाइटर्स को अपडेट करने की बात चल रही है। कहाँ से लिए जाते हैं? सोवियत रशिया से लिए जाते थे। Sukhoi 30 M K I fighter jets again, जो कि twin engine twin seater manoeuvrable fighter aircraft है, जो कि सुखोई एविएशन कॉर्पोरेशन बनाती है। Multi role all weather air to air और air to surface deep prohibitive mission prohibition mission के लिए जा सकती है, काफ़ी इन डेप्थ अटैक कर सकती हैं और नेक्स्ट जनरेशन एक तरह के फाइटर जेट्स होते हैं। तो जो डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल है, जिसने मैं बात करी हमने कि जो बात कर रहा है कि कैसे इंडिया जो डिफेंस डील्स करने वाला है उसमें रिफॉर्म करने की, तो ये हाईएस्ट डिसीजन मेकिंग है, इसको लीड करते हैं, इसके चेयरमैन होते हैं प्राइम मिनिस्टर, बिल्कुल भी इसके चेयरमैन नहीं होते हैं, और डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल के चेयरमैन होते हैं जो मिनिस्टर ऑफ डिफेंस है वो। और ये बनाया गया था जब 1999 कारगिल वॉर हुई थी, उसके बाद इंडिया को लगा था कि एक्विजिशन में इंडिया को बहुत टाइम लग रहा है, तो एक सेपरेट डिफेंस एक्विजिशन काउंसिल बनाया गया था स्पेसिफिकली इस काम को देखने के लिए कि डिफेंस एक्विजिशन तेज़ी के साथ हो। इसको लेकर शिखरकार कमेटी ने हाल में फिर कुछ और रिकमेंडेशंस दी हैं जो आपको पता होनी चाहिए, हमने वो ऑलरेडी कवर किया ही है, राइट। और इसी से रिलेटेड एक न्यूज़ है कि इंडियन एयरफोर्स को अपाचे हेलीकॉप्टर्स दिए जा रहे हैं, जो कि ऑब्वियसली यूएस बेस्ड हेलीकॉप्टर्स हैं। ख़ास बात इनकी ये है कि ये काफ़ी ज़्यादा स्टेल्थ मोड में काम करते हैं, ऑल वेदर कैपेबल हैं और बैटलफील्ड में बहुत ज़्यादा खतरनाक तरीके से प्रिसाइज अटैक ये कर सकते हैं। एंटी टैंक मिसाइल्स हो गए, फायर कंट्रोल रडार और ये सब चीज़ें इनके अंदर है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट ये है कि क्या खास बात है इसकी। तो यूएस बेस्ड हेलीकॉप्टर्स और इंडिया में बात चल रही है टाटा के साथ मिलके एक जॉइंट, ये बोइंग और टाटा मिलके इसको मैन्युफैक्चर इंडिया में कर सकते हैं इंडियन आर्मी की रिक्वायरमेंट्स के लिए। ये हो गई बात अपाचे की। फिर बात आती है spike missiles. Spike missiles India acquire करना चाह रही है। स्पाइक मिसाइल्स के लिए हमारे लिए जानना इंपॉर्टेंट है किस तरह के मिसाइल है ये। तो ये एंटी टैंक मिसाइल है और इसराइल की जो fire and forget anti tank guided missile का एक स्वरूप है, इसराइली है ऑब्वियसली। और जो इसको कंपनी बना रही है उसका नाम है रफाल एडवांस्ड डिफेंस सिस्टम्स। इतनी जानकारी हमारी चाहिए, बाकी इन डेप्थ में अभी हमारे पास टाइम नहीं है कवर करने का, तो आपको इतना पता होना चाहिए क्या है। इसकी खास बात यह है कि ये एक M P A T G M है, यानी man portable anti tank guided missile से कंधे पर रख के भी अटैक कर सकते हैं। और ये जो है इंडिया की खुद की डेवलप होने वाली मिसाइल सिस्टम, इसके ऊपर काम चल रहा है। अगेन ये अलग है, स्पाइक अलग थी, ये इंडिया की खुद की एक M P A T G M develop हो रही है, anti tank guided missiles. Already India में नाग है जो कि एंटी टैंक मिसाइल है, लेकिन ये वो कंधे पर रख के चलाने वाली बात है। जो आर पी जीज हम देखते हैं उसका बड़ा स्वरूप है, इसके ऊपर डी आर डी ओ काम कर रही है। जैसे मैंने नाग की बात करी तो नाग को डेवलप करने में हमने एक ध्रुवास्त्र बनाया है। ध्रुवास्त्र असल में डी आर डी ओ के एक, अ, anti tank guided missile system है, जिसे हेलेना भी कहते हैं, उसको बदल के अब नाम ध्रुवास्त्र किया गया है। और, अ, Dhruvastra third generation fire and forget anti tank missile है, मैं पहले एक्सप्लेन कर चुका हूँ आपको वो। और जो हमारा integrated guided missile defence system है उसी का पार्ट ये है। तो ध्रुवास्त्र को जो बनाने की बात चली थी, जो इंडिया का मेन मिशन था 1983 में, जो इंडिया का overall missile development programme launch किया गया था, integrated guided missile development programme, उसके अंतर्गत कोशिश की गई थी कि इंडिया का पूरा मिसाइल सेटअप ऐसा हो कि इंडिया इंडिपेंडेंट हो, रिक्वायरमेंट ना हो किसी और के इंडिया को। तो उसके तहत इंडिया ने कई सारे मिसाइल सेटअप डेवलप किए थे, पृथ्वी, अग्नि, त्रिशूल, नाग और आकाश। हमें क्लैरिटी ये होनी चाहिए कि पृथ्वी कैसी मिसाइल सिस्टम है, तो it's an surface to surface ballistic missiles, Agni again surface to surface ballistic missile, Trishul is surface to air missile, और नाग एंटी टैंक मिसाइल है, Akash surface to air missile है। तो किस तरह की कैटेगरी है और क्या उनका आपको रेंज है, यहाँ मेंशन है जो आप देख के रिवाइज कर सकते हैं। अग्नि ऑब्वियसली लॉन्ग रेंज है, पृथ्वी शॉर्ट रेंज है, त्रिशूल भी शॉर्ट रेंज है, और नाग तो एंटी टैंक मिसाइल है तो शॉर्ट रेंज ही होगी, और आकाश एक मीडियम रेंज का मिसाइल सेटअप है। ये हो गई बात इंडिया के इंटीग्रेटेड मिसाइल डेवलपमेंट प्रोग्राम की, जिसमें हमने नया पढ़ा ध्रुवास्त्र के बारे में, जो नाग का थर्ड जनरेशन वर्जन है एंटी टैंक मिसाइल्स का। Then we move to Dassault Rafale fighter jets, जो कि इंडिया ऑब्वियसली फ्रांस से एक्वायर कर रहा है। जो कुछ रफाल जेट्स जो है इंडिया में अम्बाला में आए भी थे पिछले साल, काफ़ी मीडिया में कवरेज मिली थी, जो कि 4.5 जनरेशन के जेट्स हैं, 1.5 मैक की इनकी टॉप स्पीड है, यानी स्पीड ऑफ साउंड से ज़्यादा तेज़ी से जाते हैं। एक ये सुपरसोनिक, अ, जेट्स हैं।
तो ये ground sea attacks, multi role combat flight है। और कैपेसिटी क्या है इनकी, air to ground cruise missiles हैं, एयर टू एयर मिसाइल्स इनमें लग सकते हैं। हैमर, अगेन हैमर एक air to ground guided missile system है जो सफरान फ्रेंच कंपनी है वो बनाती है, वो भी इसमें लग सकते हैं। Beyond visual range attack capability है, मीटियोर नाम के मिसाइल्स में लगती हैं जो कि एक यूरोपियन कंपनी बनाती है जिसको इसमें लगाया जा सकता है। तो ये है दसॉ रफाल फाइटर जेट्स, काफ़ी न्यूज़ में थे, कवर आपने ऑलरेडी किया ही होगा। Then Arrow two was in news. Arrow two असल में इसराइल का एक मिसाइल सेटअप है जो कि मिसाइल डिफेंस सिस्टम की तरह काम करता है। खास बात, Arrow two is a joint venture between Israel plus USA, दोनों ने मिलकर बनाया है। एक बहुत ही महत्वाकांक्षी योजना है क्योंकि all weather air defence system provide करेगी, शॉर्ट रेंज और आर्टिलरी तक को रोकने में कामयाब रहेगी। नॉर्मली आर्टिलरी को रोकने में डिफेंस सिस्टम्स काम नहीं करते हैं। रॉकेट जब आता है तो उसको, उसका प्रोजेक्टाइल मोशन आइडेंटिफाई करना आसान होता है। आर्टिलरीज में ढेर सारे एक साथ आर्ट जो रॉकेट्स हैं वो लॉन्च किए जाते हैं या जो, जो प्रोजेक्टाइल्स हैं वो जाते हैं, तो ये उसको रोकने में भी कामयाब होगा। एरो टू, अगेन एरो टू किसका किसका जॉइंट वेंचर है, इसराइल और यूएसए का। Then we move to next article which talks about hypersonic test demonstration vehicle जो कि डीआरडीओ बना रहा है। जैसे मैंने पहले मेंशन किया, एक अनमैंड स्क्रैमजेट डेमोन्स्ट्रेशन एयरक्राफ्ट है। डेमोन्स्ट्रेशन एयरक्राफ्ट का काम होता है दिखाना कि हमारे पास ये कैपेबिलिटी बन रही है, उसको चेक करने के लिए किया जाता है। तो एक हाइपरसोनिक एयर ब्रीदिंग सेटअप है ये, जो कि छः मैक तक की स्पीड तक जाएगा, जिससे कि आगे इंडिया अपने क्रूज मिसाइल्स या फिर जो अपने जेट्स हैं उसमें इसका इस्तेमाल करने वाली है। ये लॉन्च किया गया था उड़ीसा के एपीजे कलाम कॉम्प्लेक्स से और इंडिया फोर्थ कंट्री है यूएसए, रशिया, चाइना के बाद जिसके पास ये टेक्नोलॉजी डेमोन्स्ट्रेट करने की कैपेसिटी है और इंडिया इसको बाद में अपने मिसाइल सेटअप्स में और क्रूज मिसाइल सेटअप्स में यूज़ करने की कोशिश करेगा। इसका जो इंजन स्क्रैमजेट इंजन है, पहले इसमें बेसिक डिफरेंस है, एक होता है रैमजेट इंजन, एक होता है scramjet engine. Scramjet engine is air breathing system, मतलब जो नॉर्मल इंजन होता है उसमें आपको ऑक्सीजन भर के डालना होता है क्योंकि ऑक्सीजन चाहिए जलने के लिए, कंबशन के लिए, तो बहुत सारा स्पेस वो आपको वहाँ स्टोर करने में ऑक्सीजन में चला जाता है शिप में। लेकिन स्क्रैमजेट इंजन में आपको ऑक्सीजन भरना नहीं पड़ता, ऑक्सीडेशन एजेंट, क्योंकि वो हवा से ऑक्सीजन ले सकता है और कंबस्ट कर सकता है। तो जो जगह बचेगी वहाँ पर आप जो वेपन्स हैं, जो आपका न्यूक्लियर कैपेबल है या फिर जो भी आपको डिवाइस भरना है वो भर सकते हैं। तो ये खास बात होती है स्क्रैमजेट इंजन की, छोटी भाषा में बता रहा हूँ। तो ज़्यादा एफिशिएंट, ज़्यादा हल्के और ज़्यादा कॉस्ट इफेक्टिव हो जाते हैं और इनको आपको ऑक्सीडाइजर नहीं कैरी करना पड़ता when we talk about scramjet engines, right. ये इंडिया का डिफेंस सिस्टम था, तो स्क्रैमजेट की बात हो गई। और स्क्रैमजेट की खास बात यह भी है कि स्क्रैमजेट आपको हाइपरसोनिक स्पीड पे भी उड़ जाता है। रैमजेट में हालांकि आपका एक कंप्रेसर लगा होता है और रैमजेट सुपरसोनिक की स्पीड पे अच्छा काम करता है, पर जब बात आती है हाई स्पीड मतलब हाइपरसोनिक स्पीड में जाने की तो दिक्कत आने लगती है रैमजेट इंजन में, तब इसलिए वहाँ पे स्क्रैमजेट का इस्तेमाल किया जाता है।
अगला आर्टिकल बात करता है प्रोजेक्ट 17A के बारे में। तो इंडियन नेवी ने हाल में अपना एक नया शिप जो पी सेवनटीन ए, वो एक तरह का फ्रिजेट्स है, फ्रिजेट्स नॉर्मली वो शिप्स होते हैं, वाटर शिप्स, जिनका इस्तेमाल आर्मी सॉरी नेवी कई तरह की चीज़ों में करती है, चाहे उसमें रेस्क्यू मिशन हो, पेट्रोलिंग हो, मल्टी रोल ये शिप्स होते हैं जो अटैक में भी काम आते हैं। तो टोटली पी सेवनटीन ए जो क्लास फ्रिजेट्स हैं इंडिया में टोटली खुद के डेवलप हुए हैं और इंडिया के वेपन हैं, इंडिया के सेंसर्स हैं, कंप्लीटली इंडिया का इंटीग्रेटेड प्लेटफॉर्म मैनेजमेंट सिस्टम इसमें लगाया गया है जिसमें स्टेल्थ फीचर्स हैं। तो स्टेल्थ फीचर्स मतलब क्या होते हैं कि रडार से बच सकते हैं ये और इनको ट्रैक करना मुश्किल होता है और ये इंडिया की ऑल कॉम्बैट कैपेबिलिटी बढ़ाएंगे। तो याद रखिए जो फ्रिजेट्स होते हैं वो कॉम्बैट तो कर ही सकते हैं, तो मल्टी रोल का काम ये करते हैं। तो अगेन जो पेट्रोल व्हीकल्स हैं उनसे ज़्यादा एडवांस लेवल के होते हैं। पेट्रोल व्हीकल्स का मेन काम क्या होता है कि वो पेट्रोलिंग करते हैं, वो चक्कर काटते हैं, देखते हैं कोई पायरेसी नहीं हो रही हो, कोई सिक्योरिटी नहीं हो रही, उनके ऊपर गन्स वगैरह होते हैं। लेकिन जो हमारे ये फ्रिजेट्स होते हैं ये और ज़्यादा हाई क्लास कॉम्बैट कैपेबिलिटीज़ रखते हैं, इनका इस्तेमाल वॉर्स में भी किया जा सकता है। तो नेवल नेवी के लिए बहुत एक इंपॉर्टेंट ये शिप्स होते हैं। तो हमने बात करी क्लास सेवनटीन ए के बारे में, राइट, जो हमारा ये शिप था यानी फ्रिजेट्स थे। अभी हम बात करेंगे आईएनएस विराट के बारे में। तो आईएनएस विराट को डीकमीशन किया गया था कुछ सालों पहले और एक इंडिया का बहुत ऐतिहासिक इसका एक सफ़र रहा है ये, और अभी इसको डिसमेंटल किया जा रहा था तो कोर्ट में केस भी चला था कि कई लोग कहते हैं इसको डिसमेंटल नहीं करना चाहिए, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि नहीं, क्योंकि नेवी ने इसको ऑलरेडी डीकमीशन कर दिया था तो अब इसको डिसमेंटल यानी अलग किया जाएगा। तो आईएनएस विराट एक सेंट्योर क्लास एयरक्राफ्ट कैरियर था जो तीस साल तक सर्विस में रहा और अभी ब्रिटिश नेवी में इससे पहले इससे पहले ये ब्रिटिश नेवी में एच एच एम एस हर्मस के नाम से कर रहा था, फिर इंडियन नेवी में नाइनटीन एटी सेवन में आया, दो हज़ार सत्रह तक रहा और इंडिया के इंपॉर्टेंट मिशन जैसे ऑपरेशन जुपिटर और ऑपरेशन पराक्रम, उनमें बड़ा रोल इसने निभाया था, चाहे वो श्रीलंका के पीस कीपिंग ऑपरेशन हो या फिर जब इंडियन पार्लियामेंट में टेरर अटैक हुआ था तो इसका इस्तेमाल इंडियन ओशन में और अरेबियन सी में किया गया था। एयरक्राफ्ट कैरियर की खास बात ये होती है कि इनके ऊपर जो बड़े बड़े प्लेन्स हैं वो भी लैंड करते रहते हैं और एक तरह से चलता फिरता ये एक बैटल ग्राउंड होता है जिसमें पूरा सेटअप होता है और बड़ा ही बड़ा रोल प्ले करता है और दुनिया की बहुत कम नेवीज़ के पास इस तरह के एयरक्राफ्ट कैरियर्स थे। तो इंडिया एक रेयर कंट्री थी जिसके पास ये था। अभी इंडिया इसको डीकमीशन किया गया क्योंकि बहुत पुराना हो गया था। ऑलरेडी दुनिया का सबसे लॉन्गेस्ट सर्विंग वॉरशिप था दुनिया में और इसका जो मोटो था वो था जलमेव यक्ष बलमेव तस्य, यानी जिस जो जो समुद्र को कंट्रोल करेगा वही शक्तिशाली होगा। तो डीकमीशन किया गया और अब इसको डिसमेंटल किया जा रहा है। तो मुझे ज़रा आप बताइए कि अभी इंडिया में कौन कौन से एयरक्राफ्ट कैरियर हैं, अगर कोई है भी तो विराट के बाद क्या आपको पता है कोई इंडिया में बन रहा है या बनाया जा रहा है या बन चुका है विराट के बाद?
अरिहंत बारे के बारे में कुछ पता है आपको? न्यूक्लियर ट्रायड क्या होता है, इसके ऊपर ऑलरेडी हमने वीडियोस बनाए हुए हैं पहले भी, तो आई होप आपने पढ़ा हो, ये रिवाइज किया हो आपने। Then there is Prithvi short range ballistic missiles. तो पृथ्वी का short range ballistic missile Indian army में स्ट्रेटेजिक कमांड में कंडक्ट किया गया है और इसकी कैपेबिलिटी भी टेस्ट की गई थी। अब जैसे आपको पता है कि ये शॉर्ट रेंज बैलिस्टिक मिसाइल है तो इसकी रेंज कितनी होगी? 350 किलोमीटर की रेंज है और बैलिस्टिक मिसाइल है, और इसका इस्तेमाल अपने शॉर्ट टर्म मिशंस में कर पाएगा कि इंडियन आर्मी, और 500 से 1000 के जी वॉरहेड ले जाने की कैपेसिटी ये रखता है। अगला पार्ट है स्मार्ट मिसाइल्स का। स्मार्ट मिसाइल अगेन एक supersonic missile assisted release of torpedo इसका नाम है कि टॉर्पीडोज में इसको लगाया जाता है, जिससे जो टॉर्पीडोज हैं एंटी सबमरीन टॉर्पीडोज वो और ज़्यादा गाइडेड तरीके से, बेहतर तरीके से काम कर पाएँ और जो इनकी रेंज है वो बढ़ जाती है। और ये वॉरशिप से या ट्रक बेस्ड कोस्टल बैटरी से लॉन्च किया जाता है, लोअर एल्टीट्यूड में काम कर सकता है। और मेन जो इसका काम है वो क्या है ये बताइए, किसने इसको डेवलप किया? तो डीआरडीओ ने डेवलप किया है। कहाँ काम आएगा? एंटी टॉर्पीडो मिसाइल्स में काम आएगा और ये, अ, एंटी सबमरीन कैपेसिटी बढ़ाएगा इंडियन नेवी की। तो आप इसको अलग-अलग जगह से यूज़ कर सकते हैं अटैक करने के लिए। कोशिश हमने करी है कि हम इसको शॉर्ट रखें ताकि आपका टाइम अभी बहुत कीमती है, तो जो इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं उनके ऊपर फोकस किया जाए। तो रुद्रम असल में एक एंटी रेडिएशन मिसाइल है। तो ये एंटी रेडिएशन मतलब क्या हुआ? क्या रेडिएशन रुकेगी? ऐसा कुछ नहीं है। इससे रिलेटेड चार चीज़ें हमें पता होनी चाहिए। पहले, क्या ये इंडिजिनस है, इंडिया में बिल्ट है? तो हाँ है, येस। इसको बिल्ड किया है डीआरडीओ ने और इसका एक सफल परीक्षण हुआ था। तो एंटी रेडिएशन मिसाइल मतलब ये है कि ये ट्रैक कर सकती है, डिटेक्ट कर सकती है जो भी ऐसा सेटअप है जिससे कि पता लग सके कि कोई मिसाइल कहाँ है, तो ये डिटेक्ट करेगी और उसको न्यूट्रलाइज कर देगी, जिससे दुश्मन देशों के रडार्स हो गए या उनकी टेक्नोलॉजीज या एयर डिफेंस सिस्टम्स को, और तब जाके उन पर अटैक कर सकती है। तो ये स्पेशलिटी है रुद्रम की। तो it's an anti radiation missile, air to surface missile obviously. Air to surface मतलब शिप्स पे लोडेड रहेगी और, अ, रडार को बीट करते हुए रडार पे जाके अटैक कर देगी उसको ट्रैक करके। तो यह है रुद्रम जो इंडियन एयरफोर्स ऑब्वियसली यूज़ करेगी। तो जिस प्रिंसिपल पे ये काम करती है उसे कहते हैं इनर्शियल नेविगेशन सिस्टम, और इसका एक पैसिव होमिंग हेड होता है जो कि डिटेक्ट कर सकता है टारगेट्स को रेडियो फ्रिक्वेंसी पकड़ के कि भाई यहाँ पे टारगेट है और वो उस पर सीधे जाके अटैक करता है। तो ये बेसिक सी बात हो गई। 100 किलोमीटर की इसकी ऑपरेशनल रेंज है, कंप्लीटली इंडिजिनस है, डीआरडीओ ने इसको डेवलप किया है। Of course air to surface है, मतलब शिप्स में लगाई जा सकती है, जेट्स में, सॉरी। अगला आर्टिकल बात करता है आईएनएस सिंधुवीर के बारे में। तो आईएनएस सिंधुवीर असल में एक, अ, म्यांमार को डिलीवर की गई है, एक सबमरीन है और पहली सबमरीन है जो म्यांमार को मिलेगी, म्यांमार की नेवी को। तो डिफेंस कॉपरेशन में एक बहुत बड़ा एक स्टेप है, इसलिए आपको पता होना चाहिए कि इंडिया ने म्यांमार को कौन सी सबमरीन दी है, which is INS Sindhuvir.
और ये एक kilo class diesel electric attack submarine है जिसका इस्तेमाल म्यांमार अपनी सिक्योरिटी के लिए कर सकेगा, जो ये दिखाता है कि कैसे India Myanmar defence relations improve कर रहे हैं। अगेन जैसे हमें पता है कि नेपाल, भूटान या वियतनाम के साथ इंडिया कुछ डिफेंस डील कर रहा है, म्यांमार के साथ भी हुई है, तो इसलिए सिंधुवीर आपको पता होना चाहिए किसको दिया गया और क्या है, क्या ये शिप है या फिर एक सबमरीन है, राइट। आई होप मैंने आपको एक्सप्लेन कर ही दिया तो आपको ये याद रहेगा। अगला आर्टिकल बात करता है लेज़र एटीजीएम के बारे में। तो एटीजीएम मतलब क्या होता है भाई? एंटी टैंक गाइडेड मिसाइल, ये फुल फॉर्म है। Laser anti guided full missile है, मतलब कि लेज़र गाइडेड है, ज़्यादा ज़्यादा ये एक्यूरेसी के साथ टैंक्स पर अटैक कर पाएगी। क्या ये इंडिया में डेवलप हो रही है? तो हाँ, तो इंडिया में डीआरडीओ ने ही इसको डेवलप किया है स्पेसिफिकली। तो इंडिजियसली डेवलप्ड एक एंटी टैंक मिसाइल है जो दूसरों के व्हीकल्स को, चाहे वो आर्मर्ड व्हीकल हो या फिर टैंक्स हो, उसको तबाह कर सकती है। स्पेसिफिकली लेज़र बीम को फॉलो करेगी तो इसकी रेंज डेढ़ से लेकर पाँच किलोमीटर्स की होगी और काफ़ी ज़्यादा प्रिसाइज अटैक करती है। और एक high explosive anti tank warhead इसमें लगा होता है जो डिटोनेट करता है जैसे ही टकराएगा ये सामने वाले किसी भी आर्मर्ड व्हीकल या टैंक के साथ। स्पेसिफिक क्या बात है इसमें, लेज़र गाइडेड है ये, तो एक बहुत ही प्रिसाइज एक ये, अ, डिफेंस मैकेनिज्म प्रोवाइड करता है इंडियन आर्म फोर्सेस को। अगला आर्टिकल बात कर रहा है वेसल ट्रैफिक सर्विसेज और वेसल ट्रैफिक मॉनिटरिंग सिस्टम के बारे में। तो जो इंडिया की मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग है उसने हाल ही में एक नया सॉफ्टवेयर लॉन्च किया था जो कि इंडिया में जो वेसल्स मूव करते हैं, वेसल्स मतलब सिर्फ वही नहीं जो वॉर के वेसल्स हैं, नॉर्मली जिन पे कॉमर्शियल शिप्स वगैरह मूव कर रहे हैं, उसको मैनेज करने के लिए एक इंडिया का अपना खुद का एक सॉफ्टवेयर डेवलप किया गया है ताकि जो वेसल की मूवमेंट है, जो ट्रैफिक है, उसको ठीक से मॉनिटर किया जा सके, उसको पहचाना जा सके। तो इसमें सारा इन्फॉर्मेशन जो होगा एक सिंगल ऑपरेटिंग नेटवर्क के अंतर्गत दिया जाएगा, कहाँ पे कौन से वेसल्स किस एरिया में मूव कर रहे हैं, क्या इनमें इक्विपमेंट्स लोडेड हैं और किस तरह वो मूव कर रहे हैं। तो इससे होगा क्या, सेफ्टी एट सी और safety and efficiency of navigation की बात आएगी। और ये एक जो ग्लोबल ट्रीटी थी safety of life on sea, जिसे कहते हैं कि एक, अ, सोलास ट्रीटी थी जो वर्ल्ड वॉर टू के, वर्ल्ड वॉर वन के बाद ही, अ, रेटिफाई की गई थी, उसके अंतर्गत एक बड़ा स्टेप है। हमारे लिए इंपॉर्टेंट क्या है कि वेसल ट्रैफिक सर्विसेज की जो बात है, जो इसका मॉनिटरिंग सिस्टम है, क्या इंडिया में लॉन्च हुआ है, हाँ, किसने मैनेज किया और किस मिनिस्ट्री के अंतर्गत आता है, तो मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंदर आता है, ना कि हम जो डिफेंस में देख रहे हैं अक्सर चीज़ें मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस के अंतर्गत आती है, तो नहीं, ये मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग के अंतर्गत अंतर्गत आता है। और अभी हम सोलस ट्रीटी के बारे में और डिटेल में देखेंगे, जो कि पहला एक पहली ट्रीटी थी ये इस मामले में कि भाई कैसे जो, अ, शिप की मूवमेंट है वो सिक्योर हो, सीज को ज़रा सिक्योर किया जा सके, safety of life at sea. और ये एक जो आईएमओ कन्वेंशन है उसके अंतर्गत है, और आईएमओ कन्वेंशन के तहत इसको मिनिस्ट्री ऑफ शिपिंग ने भी सैंक्शन किया था कि हमारी भी जो, अ, जो हमारी सेटअप है, जो हमारा मूवमेंट ऑफ वेसल्स है हमारे कोस्ट के आसपास, उसमें मिनिमम जो सेफ्टी स्टैंडर्ड है एज पर सोलस, यानी safety of life at sea जो है इसके अंतर्गत जो मिनिमम बेसिक स्टैंडर्ड है उसकी पूर्ति हो सके। और, और जो I M A, I M O है यानी इंटरनेशनल मैरीटाइम ऑर्गेनाइजेशन, ये इसको एडमिनिस्टर कर रहा है। तो इंडिया ऑब्वियसली इसका मेंबर है। इसमें फ्लैग स्टेटस दिया जाता है, हर देश के जो वेसल्स होते हैं वो अपने साथ उस देश का फ्लैग कैरी करते हैं ताकि उनको आइडेंटिफाई किया जा सके और वो किस तरह के शिप्स हैं, black, white ship, black ship या फिर ग्रे शिप्स, ये हमने एक्सप्लेन किया था पहले कि क्या होते हैं। इन सभी को ध्यान में रखते हुए ये काम आता है। तो एक बड़ा स्टेप है और इसमें आपको मैरीटाइम अवेयरनेस का प्रोग्राम रन होता है और क्या इसकी इंपॉर्टेंस है ये एक्सप्लेन किया गया है। पर प्रीलिम्स के हिसाब से इंपॉर्टेंट है कि कहाँ मैनेज किया जाता है, किसने लॉन्च किया और क्या इसका काम है। आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आईएनएस कवरत्ती के बारे में। तो इंडियन नेवी में इसको इंडक्ट किया गया INS Kavaratti. Again INS Kavaratti किस किस प्रोग्राम के अंतर्गत लॉन्च किया गया था हमने पहले भी देखा था, यानी ये एक प्रोजेक्ट 28 है जिसके अंदर कमोता क्लास जो शिप्स हैं और जो जो सबमरीन्स हैं वो असल में लॉन्च किए गए हैं। तो ये एक एंटी सबमरीन स्टेल्थ कोवेट्स हैं। कोवेट्स मतलब एक ऐसे शिप्स जो वॉर शिप्स होते हैं छोटे साइज़ के और कम्प्लीटली इंडिया में बिल्ट है और इसको जो बनाया गया है वो कोलकाता में बनाया गया है। तो इसके अंदर state of the art weapons होते हैं, सेल्फ डिफेंस कैपेबिलिटीज़ होती हैं, 90% इंडिजिनस कंटेंट है अंडर आईएनएस कवरत्ती। और जैसे मैंने बताया आपको प्रोजेक्ट 28 के अंतर्गत तीन वॉरशिप्स थे, आईएनएस कमरोटा, कदमत और किल्टन, इससे पहले लॉन्च हो चुके हैं। ये एक बड़ा उसी में एक वॉरशिप है which is INS Kavaratti. अगला आर्टिकल बात कर रहा है stand off anti tank missiles यानी सेंट के बारे में। तो संत या फिर जिसको आप सेंट कह सकते हैं, stand off anti tank missile है जो उड़ीसा के आसपास सक्सेसफुली टेस्ट फायर किया गया। अगेन इंडिजिनसली बिल्ट है, तो बनाया किसने होगा, डीआरडीओ ने बनाया है और कोलेबरेट किया इसमें एयरफोर्स के साथ ताकि जो 15-20 किलोमीटर के रेंज में कोई भी टारगेट हो उसको डिस्ट्रॉय किया जा सके। और ये असल में हेलिना का एक अपडेटेड वर्जन है। हेलिना क्या है भाई, helicopter launched Nag missile. Nag is anti tank missile, उसका ही और अपग्रेडेड वर्जन है। तो एयर टू सरफेस मिसाइल का काम करेगा ये, और लॉक बैरल और lock on after launch capability दोनों इसके अंदर होगी। तो जैसे आपने ऑलरेडी पढ़ा है, Nag is an anti tank missile. Nag का और अपडेटेड वर्जन हेलिना है जो कि हेलीकॉप्टर लॉन्च वर्जन है, उसको और अपडेट किया गया है जिसको stand off anti tank missile का नाम संत दिया गया है। तो ये भी नाग का ही वर्जन होगा। इसके अलावा हमने ध्रुवास्त्र के बारे में भी पहले कवर कर रखा है, तो I hope वो डिफेंस की वीडियो भी आप देख लें। अगला आईएनएस वगीर की बात हो रही है। आईएनएस वगीर अगेन एक तरह का स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है जो प्रोजेक्ट 75 के अंतर्गत लॉन्च किया गया है। कहाँ से? तो मझगांव डॉक से। और ये जो इंडिया के कलवेरी क्लास सबमरीन है उसका पार्ट है। और सैंडफिश जो के नाम पर इसको रखा गया है, वैसे सैंडफिश है वगीर, असल में इंग्लिश में सैंडफिश को हिंदी में वगीर कहते हैं, उसके नाम से। इसमें स्टेल्थ फीचर्स बहुत अच्छे हैं और काफ़ी कम नॉइस लेवल है इसका और काफ़ी ऑप्टिमाइज शेप है, तो बिना डिटेक्ट हुए काफ़ी दूर तक ट्रैवल कर सकती है, ईजिली मैनूवर कर सकती है एनिमी के एरियाज़ में और कैपेबिलिटी प्रोवाइड करती है इंडियन नेवी को स्टेल्थ तरीके से काम करने की। और ये फिफ्थ स्कॉर्पियन क्लास सबमरीन है और सैंडफिश के नाम पे इसको रखा गया है। और जिस तरह के ऑपरेशंस हो, चाहे आपको एंटी सरफेस वॉरफेयर हो, एंटी सबमरीन वॉरफेयर हो, इंटेलिजेंस गैदरिंग हो, सब में काम कर सकती है। इसमें आपके टॉर्पीडोज और ट्यूब लॉन्च होते हैं, जो एंटी शिप मिसाइल्स होते हैं वो इसमें साथ लगे होते हैं। बेसिक सी बातें हैं, पर I N S Vagir किस मिशन के अंतर्गत है, किस प्रोजेक्ट के अंतर्गत है, क्या है, ये आपको पता होना चाहिए, जो हमने एक्सप्लेन कर दिया है submarine. Now next topic talks about quick reaction surface to air missile system, जिसे हम क्यू आर एस एम भी कहते हैं। Quick reaction surface to air missile D R D O ने ही डेवलप किया है। क्या करता है ये? तो क्विक रिएक्शन है, जल्दी रिएक्ट करता है, एक तरह की सेफ्टी प्रोवाइड करता है। अगर आपका मान लीजिए एक आर्मी का जत्था कहीं मूव कर रहा है, जहाँ बहुत सारे टैंक्स मूव कर रहे हैं, या आपकी, आपके फौजी मूव कर रहे हैं, या फिर आपका कोई शिप्स या कुछ कोई भी इंपॉर्टेंट चीज़ मूव कर रही है, तो उसको प्रोटेक्टिव शील्ड देने के लिए यूज़ किया जाता है क्यू आर एस एम का, कि उनको अगर दिखा कि कहीं से फायरिंग हो रही है, कहीं से आर्टिलरी फायर हो रहा है, या कहीं से हॉविट्जर अटैक कर रहे हैं, तो ये तुरंत ये, ये सरफेस टू एयर मिसाइल्स इस्तेमाल करके उनको बचा सकते हैं उन चीज़ों से। तो प्रोटेक्शन, प्रोटेक्टिव शील्ड प्रोवाइड करता है। कनिस्टर बेस्ड सिस्टम है, मतलब इसको ईजिली मूव कराया जा सकता है कंपार्टमेंट के साइड साथ, और एक कंट्रोल एनवायरनमेंट में यूज़ किया जाता है। ट्रांसपोर्टेशन की आसान होती है और काफ़ी ज़्यादा शेल्फ लाइफ बढ़ गई है अब जब टेक्नोलॉजी को जब डेवलप किया गया। तो क्यू आर एस एम क्या करता है? प्रोटेक्टिव शील्ड प्रोवाइड करता है और इसका इस्तेमाल आर्मी करने वाली है और करती भी है। तो इसके साथ रडार सेटअप्स होते हैं, पूरी एक बैटरी सेटअप होता है जो आसपास की रेंज में, चाहे फ्लाइंग वही, चाहे फ्लाइंग जेट्स हों या फिर हॉविट्जर हों, गन्स हों, या आसपास जो भी थ्रेट हो उसको आइडेंटिफाई करके उसको न्यूट्रलाइज कर सकता है। न्यूट्रलाइज करना मतलब उसको तबाह करना। तो यह है quick reaction surface to air missile. इसका प्रमुख काम क्या होता है ये आपने समझा, तो अगर ऑप्शन में ऐसा कुछ आता है तो आप उसको एलिमिनेट कर सकते हैं। अगला आर्टिकल बात करता है M Q nine B Sea Guardian के बारे में। तो इंडियन नेवी ये दो सी गार्डियन नामक ड्रोन्स जो है वो यूएस से लीज पे ले रही है। ड्रोन्स का क्या काम होता है? मैनूवर करना, और बिना ऑफकोर्स एक ड्रोन है तो अनमैंड व्हीकल है, कोई व्यक्ति नहीं चाहिए, और काफ़ी देर तक ट्रैवल कर सकते हैं, चालीस घंटे तक ये उड़ सकते हैं, चालीस हज़ार फीट तक की हाइट तक उड़ सकते हैं। तो मैरीटाइम सर्वेलेंस में कहाँ पे कौन से शिप्स मूव कर रहे हैं, अगर सिक्योरिटी और सर्वेलेंस दोनों में बहुत बड़ा रोल प्ले कर सकते हैं। इसके अलावा बात ये चल रही थी कि इंडिया जो वो ड्रोन्स जिनमें वेपन्स भी इक्विप्ड हैं वो भी यूएस से खरीदने की बात चल रही है। तो इनका इस्तेमाल तो obviously anti surface warfare, anti submarines में, लॉ एनफोर्समेंट, इमिग्रेशन वगैरह में किया जा सकता है। और जो डिफेंस एक्विजिशन प्रोसीजर था दो हज़ार बीस का, उसके तहत ये ऑप्शन दिया गया कि जिसमें मिलिट्री लीज भी कर सकती है कुछ वेपन्स को। तो ये सी गार्डियन इंडिया लीज करेगी, जो नाम से क्लियर होता है सी गार्डियन अक्सर आपको ये ना लगे कोई शिप है, बल्कि ये एक तरह का ड्रोन है जो यूएस इंडिया लीज पे ले रही है, खरीद नहीं रही है। Again next topic is about Akash missiles. काफ़ी फेमस मिसाइल इक्विपमेंट्स है। इंडियन एयरफोर्स ने आकाश मिसाइल को टेस्ट लॉन्च किया था आंध्र प्रदेश में, तो इसलिए न्यूज़ में रहा।
क्या है आकाश मिसाइल? तो एक मीडियम सरफेस टू एयर, मतलब ज़मीन से आसमान की ओर मारक क्षमता रखने वाला डिफेंस सिस्टम है जो डीआरडीओ ने डेवलप किया है और बीआरएल यानी भारत डायनामिक्स लिमिटेड ने इसको मैन्युफैक्चर किया है। ये असल में इंडियन आर्मी एयरफोर्स द्वारा यूज़ किया जाएगा और इसकी कैपेबिलिटी है जो एरियल थ्रेट है उसको 18 किलोमीटर के रेंज तक ये उड़ा सकता है और ये 1.8 मैक से लेकर 2.51 मैक तक इसकी स्पीड है, जो शोकेस करता है कि ये एक सुपरसोनिक मिसाइल सेटअप है और इंडिया हाइपरसोनिक पे भी काम कर रहा है। ये बात हो गई आकाश की। Again surface to air defence system है, एक तरह की आपको सेफगार्डिंग प्रोवाइड करता है, एरियल थ्रेट्स को हटाता है। एक टर्म जो न्यूज़ में था वो भी देख लेते हैं, हवाना सिंड्रोम। जो नेशनल एकेडमी ऑफ साइंसेज है उसने पाया था कि अमेरिका में के जो एम्बेसी में लोग थे हवाना में, यानी क्यूबा की राजधानी हवाना में, वहाँ पे उन पर एक तरह का माइक्रोवेव रेडिएशन के द्वारा अटैक किया गया, जिसकी वजह से उन्हें एक प्रॉब्लम आई थी, जिसे कहते हैं हवाना सिंड्रोम। हवाना सिंड्रोम का मतलब होता है 2016 में वैसे हुआ था कि एम्बेसी के लोग अमेरिका के काफ़ी ज़्यादा बीमार पड़ गए थे और अजीब गरीब साउंड उन्होंने सुनी थी और फिजिकल सेंसेशंस होने लग गए थे, नोजिया और बेहोशी इस तरह की सी प्रॉब्लम्स होने लग गई थी। कुछ लोग इसमें इलाज भी हुआ था, पर कई लोगों को बहुत सी लंबे समय तक प्रॉब्लम्स रही थी। तो इन्होंने इसके ऊपर रिसर्च किया कि भाई क्या प्रॉब्लम है, क्यों आखिर ये फंक्शन नहीं कर पा रहे, क्या समस्या हुई थी। इनको पता चला कि इनके ऊपर माइक्रोवेव वेपन से अटैक किया गया था। माइक्रोवेव वेपन्स एक ऐसे वेपन्स होते हैं जो डायरेक्ट एनर्जी वेपन्स होते हैं। हाईली फोकस्ड एनर्जी का इस्तेमाल किया जाता है सोनार या लेजर्स के थ्रू टारगेट्स के ऊपर, और क्योंकि इतनी तेज़ी से पल्सेस आते हैं तो उनको पता नहीं लगता कि भाई हमें कोई गोली से अटैक तो किया नहीं, बस एनर्जी का अटैक होता है, जिसकी वजह से इनको लॉन्ग टर्म इफेक्ट्स होते हैं, फिजिकल डैमेज हो सकती है। और चाइना ने पहला माइक्रोवेव वेपन डिस्प्ले पर रखा था पोली डब्ल्यू वन डब्ल्यू बी वन दो हज़ार चौदह में। यूएस ने भी इसका एक प्रोटोटाइप वेक्टर माइक्रोवेव स्टाइल वेपन बनाया है, एक्टिव डिनाइल सिस्टम्स। अक्सर ऐसे एग्जाम्पल्स हम देखते हैं कॉमिक्स में, मूवीज़ में, जहां एक टॉर्च जैसा कुछ उपकरण भी आपके ऊपर डाला जाए तो उसके एनर्जी सोर्स से आपको बहुत सी समस्याएं हो सकती है। तो ये एक सेटअप है हवाना सिंड्रोम का जो कि इस्तेमाल किया गया क्यूबा में यूएस के एम्बेसी में, और उसका प्रभाव देखा गया कई लोगों पे, तो उनकी मानसिक स्थिति खराब हो गई, कई तरह की नींद और सुनने में समस्याएं आने लग गई। तो ये हवाना सिंड्रोम उस तरह का एक सिंड्रोम का नाम है। क्लैरिटी मिल गई आपको क्या है हवाना सिंड्रोम, कहाँ किसके खिलाफ इस्तेमाल किया गया, और माइक्रोवेव वेपन्स क्या होते हैं कि एनर्जी को अटैक, एनर्जी को कंसंट्रेट करके उसके फॉर्म में आपके ऊपर अटैक किया जाता है। अगेन अगला आर्टिकल है आईएनएस हिमगिरी के बारे में। ये इंडिया का प्रोजेक्ट 17 शिप्स में से पहला वो पार्ट है हिमगिरी का, जो कि कोलकाता में जो गार्डन रीच शिप बिल्डर्स हैं उन्होंने बनाया। खास बात यह कि एक स्टेल्थ फ्रिजेट है जो कि इंडिया में बनाया गया है और अगेन इंडिजिनस है, ये इंपॉर्टेंट है कहाँ बनाया गया और ऑब्वियसली इंडिया में डेवलप किया गया है। अगला आर्टिकल बात करता है सुपर हॉर्नेट फाइटर जेट के बारे में। तो बोइंग ने बोला है कि उन्होंने एफ ए एटीन जो सुपर हॉर्नेट फाइटर जेट्स है उसको इंडियन एयरक्राफ्ट कैरियर के साथ पिच करने की बात करें कि इंडिया चाहे तो खरीद सकता है। दुनिया के सबसे advanced combat proven multi role ये फाइटर जेट्स हैं। अगेन हमें कितना पता होना चाहिए, हॉर्नेट ये फाइटर जेट्स किस देश में बनाए जाते हैं, यूएस में कौन सी कंपनी बनाती है, बोइंग, और इंडिया को ये पिच करना चाह रही है। अगला इसी से रिलेटेड पॉइंट है कामोव के बारे में। कामोव असल में जो इंडियन आर्मी है उसने डिफेंस मिनिस्ट्री को बोला है कि उन्हें यूटिलिटी हेलीकॉप्टर्स रशिया से चाहिए। यहाँ क्लैरिटी थोड़ी होनी चाहिए कि कामोव कौन से, कहाँ किस देश के हैं, ध्रुव किसके हैं और चिनुक जो है वो किसके हैं। तो जो कामोव है वो ऑब्वियसली नाम से भी क्लियर हुआ है, रशिया के कामोव डिज़ाइन ब्यूरो द्वारा बनाए गए हैं। एक जॉइंट वेंचर इंडिया का जो आई आर एच एल है इनका हुआ था हेल का रशियन हेलीकॉप्टर्स के साथ, जिसके थ्रू ये लाइट हेलीकॉप्टर्स इंडिया ने डेवलप किए। Kamov is not an attack helicopter, Kamov is a utility helicopter, ये याद रखिए। तो इसका इस्तेमाल किया जाता है अपने मिशन कंपार्टमेंटलाइजेशन के लिए, अलग अलग सर्विलेंस का भी काम करते हैं, पर प्रमुख रूप से अटैक हेलीकॉप्टर्स नहीं है। अगेन अपाचे और कमोव किन किन देशों के हैं ये आपको थोड़ी सी क्लैरिटीज़ में होना बहुत ज़रूरी है। अगला आर्टिकल बात करता है शयांक के बारे में। शयांक क्या है? शयांक असल में एक पैराशूट सिस्टम है जो कि इस्तेमाल किया जाएगा और advance form of air parachute system है जो कि एयर ड्रोपेबल है। डीआरडीओ ने डेवलप किया इंडिया में। तो याद रखिए शहायांक क्या है भाई, क्या ये एक शिप है या सबमरीन है? तो नहीं, ये एक पैराशूट सिस्टम है। और नेवी डे पे जब ऑपरेशन ट्राइडेंट का, जो ट्राइडेंट हुआ था कहाँ पर, 1971 वॉर में ऑपरेशन ट्राइडेंट हुआ था, उसकी एक एनिवर्सरी को कमेमोरेट करते हुए पचासवीं सालगिरह पर ये अगेन ये अडॉप्ट किया गया। तो डीआरडीओ ने डिज़ाइन किया है। याद रखिए ऑपरेशन ट्राइडेंट क्या है, शयांक क्या है, ये आपको क्लैरिटी होनी ही चाहिए। शयांक क्या करेगा, शयांक की यूटिलिटी क्या है कि इंडियन नेवी की लॉजिस्टिक सपोर्ट्स बढ़ेगी, कैपेसिटी बढ़ेगी और जो रिक्वायरमेंट्स है शिप्स की वो कम हो जाएगी। और एक क्योंकि जीपीएस एडेड कंटेनर भी है जिसके अंदर ये सेटअप लगाया जाएगा और इसका इस्तेमाल सेफ टचडाउन वाटर में किया जाएगा। और जो इसकी, इसको सर्टिफाई किया है वो किया है सेंटर ऑफ मिलिट्री एयरवर्दीनेस और सर्टिफिकेशन ने। सायांक क्या है, कहाँ डेवलप किया गया, ये ज़्यादा इंपॉर्टेंट है rather than going into detail right now. अगला आर्टिकल बात करता है लेज़र डेजलर के बारे में, जो कि भारत इलेक्ट्रॉनिक लिमिटेड ने डिज़ाइन किया है। ये असल में एक तरह का लेज़र है जो शिप्स में लगाया जाएगा, जिससे कि अगर कोई पायरेसी होने वाली है, कोई दुश्मन का शिप है या कोई जो सी लुटेरे हैं उनका शिप्स है, तो उनको या सस्पिशियस व्हीकल को एक तरह से अंधा कर देगा ये, क्योंकि नॉन लीथल है तो उनको नुकसान तो उतना नहीं पहुंचेगा, पर उनको कंफ्यूज कर देगा, तो वो मैनूवर नहीं कर पाएंगे, तो उनको कैप्चर करना काफ़ी आसान हो जाएगा। तो जो सस्पिशियस ड्रोन्स होते हैं या पायरेट्स होते हैं या बोट्स होते हैं, उनके खिलाफ इस डेजलर का इस्तेमाल किया जाता है। वो डेजल हो जाते हैं, उनको रूट पता नहीं चलता, तो काफ़ी ईजिली उनसे फिर बात की जा सकती है, भाई क्या है बताओ, नहीं तो आपको अटैक कर दिया जाएगा या आपके खिलाफ कार्रवाई की जाएगी। तो ईजिली कंट्रोलेबल एक फीचर है लेज़र डेजलर्स जिसका इस्तेमाल किया जाता है। तो डीआरडीओ ने डेजलर डेवलप किए हैं, कंप्लीटली इंडिया में बिल्ट है और पहली बार इंडिया में आर्म फोर्सेज में इसको एड ऑन किया गया है। तो लेज़र सोर्स से भाई देख रहे हैं आप ऊपर डेजल किया जा सकता है, तो ज़मीन पे भी इसका इस्तेमाल किया जाता है, लेकिन पहली बार नेवी के लिए इसको इस्तेमाल किया जाएगा। Then Lynx U two fire control systems, जो मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस ने डिसाइड किया कि ये डेवलप करेगी। तो ये इंडिया ने इसके लिए बी एल, ये जो इंडिया की भारत इलेक्ट्रॉनिक्स लिमिटेड है, इसके साथ कॉन्ट्रैक्ट साइन किया, जो इंडियन नेवी के लिए ये फायर कंट्रोल सिस्टम बनाएंगे आत्मनिर्भर भारत के अंतर्गत। क्या करेगा एयर कंट्रोल सिस्टम, ताकि जो जो इंडिया की गन फायर कंट्रोल सिस्टम है उसको डेवलप किया जाएगा इसके थ्रू, ताकि और आसान तरीके से ट्रैक किया जा सके जो एनिमी शिप्स है या जो टारगेट है उसको, और उस पर प्रेडिक्ट करके अटैक किया जा सके। तो ये कहाँ लगेंगे, तो नेवल ऑफशोर जो पेट्रोल व्हीकल्स हैं वहाँ पर, तलवार और तेक्स क्लास के शिप्स पे, इसके अंदर आपके रडार्स होंगे, वेपन कंट्रोल मॉड्यूल्स होंगे। तो इसका इस्तेमाल किया जाएगा किस चीज़ के लिए, ऑब्वियसली ट्रैक करने के लिए और अटैक करने के लिए। It is a fire control system. Weapon weaponry में असल में इसका इस्तेमाल होगा, तो इससे और ज़्यादा स्ट्रॉन्ग और फ्लेक्सिबल हो जाएंगे इंडिया का शिप्स का जो सेटअप है वो, और कम्प्लीटली इंडियन सेटअप होगा ये वेपनरी का। तो इसमें टू पूरा आपका वेपन है, रडार्स है, आप ट्रैक भी कर सकते हैं और सर्विलेंस भी कर सकते हैं। अगला nine M M machine pistol news में थी, जो कि डी आर डी ओ डेवलप कर रही है इंडियन आर्मी के साथ। अगेन इंडिया ने लाइट मशीन गन्स किस देश से मंगाए थे, हमने मेंशन किया था पहले वीडियोज़ में। क्या जो मशीन पिस्ट ये nine M M machine pistols है, क्या इंडिया खुद डेवलप कर रहा है या बाहर से ले रहा है? तो जो अस्मी नाम की पिस्टल है ये इंडिया में खुद से डेवलप किया जा रहा है डी आर डी ओ और इंडियन आर्मी के साथ। तो ये in service nine M M ammunition provide करेगा, दो के जी से कम के होंगे, थ्री डी प्रिंटिंग प्रोसेस का इस्तेमाल किया गया इसको इसको बनाने में, और सौ मीटर्स की रेंज में ये इस्तेमाल किया जाएगा। और जो इसराइल की यूजी सीरीज़ की गन्स हैं उनके बराबर की कैपेबिलिटी की होगी ये। तो इंडिया खुद का nine M M machine pistols बना रहा है, तो आर्म फोर्सेस के लिए बहुत काम आएगा। इसके अलावा रक्षिता, एक डी आर डी ओ ने नया एक रक्षिता सेटअप किया है जो इंडिया के सी आर पी एफ है उनको। तो ये असल में बाइक एम्बुलेंस टाइप से कि कोई कैजुअलिटी हुई तो उसको इमरजेंसी व्हीकल है जहाँ पे इस तरह से कैरी करके ले जाया जा सकेगा। तो जो Indian Institute of Nuclear Medicine and Allied Sciences है उन्होंने इसको डेवलप किया है और सी आर पी एफ इसका इस्तेमाल करेगी इवैक्यूएशन के टाइम में। तो इमरजेंसी इवैक्यूएशन में टाइम आएगा जहाँ पर आपकी गाड़ियाँ नहीं हैं या बाइक्स हैं सिर्फ, तो उसके ऊपर भी इसका इस्तेमाल किया जा सकेगा। इसमें सेफ्टी हार्नेस है, जैकेट्स हैं। तो कई लोगों की जान स्पेसिफिकली सी आर पी एफ ऐसे एरियाज़ में काम करती है जहाँ उनकी स्ट्रेंथ कम होती है, उन इलाकों में ऐसा अगर इक्विपमेंट्स हो तो इसकी मदद से बहुत से लोगों की जान बचाई जा सकती है। नाम से ही क्लियर है, रक्षिता, रक्षा करने में काम आएगा, तो कैजुअलिटी के लिए इस्तेमाल की जाएगी। तो ये क्या है, कोई स्कीम नहीं है बल्कि एक व्हीकल है जो बाइक एम्बुलेंस एक तरह की जो दी गई है सी आर पी एफ को Indian Institute of Allied Sciences और न्यूक्लियर मेडिसिन के द्वारा इमरजेंसी हेल्थ सर्विसेज के लिए। आगे देखते हैं, जो अगला आर्टिकल है वो बात कर रहा है S four hundred Triumph missile के बारे में। तो इंडिया रशिया से खरीदने में बात चल रही है, इंडियन मिलिट्री इसको ट्रेनिंग कोर्सेज पे जाएगी रशिया में हाल में। दुनिया का सबसे एडवांस एयर डिफेंस सिस्टम है जिसके खिलाफ कोशिश कर रहा है अमेरिका इंडिया ना खरीदे, और इंडिया ये जो डिफेंस सिस्टम खरीदेगा ये surface to air missile system है और ऑलरेडी डील हो चुकी है इंडिया के रशिया के साथ। तो इसमें तीन लेयर की डिफेंस सिस्टम मिलता है, जो एरियल टारगेट, बैलिस्टिक और क्रूज मिसाइल का पूरा सेटअप है। एस फोर हंड्रेड मतलब चार सौ किलोमीटर की रेंज तक ये आपको सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है, तीस किलोमीटर एल्टीट्यूड तक की सिक्योरिटी प्रोवाइड करता है। अमेरिका वाला क्या है मुझे बताइए, हमने डिस्कस किया था। अमेरिका ने जैसे बोला इंडिया के खिलाफ काटसा लगाया जाएगा, काटसा सैंक्शंस, अगर इंडिया ये परचेज रशिया से करता है तो। तो इसके बाद जो एक पॉइंट आता है के फोर मिसाइल्स का, इंडिया ने पैंतीस सौ किलोमीटर रेंज की के फाइव के फोर मिसाइल को भी सक्सेसफुली लॉन्च किया है, जो nuclear capable intermediate range submarine launched ballistic missiles हैं। और डी आर डी ओ ने डेवलप किया। मिसाइल सिस्टम्स में ऑब्वियसली मैक्सिमम जो मिसाइल्स है इंडिया वो खुद से डेवलप कर रहा है और इसकी रेंज पैंतीस सौ किलोमीटर की है, तो ऑब्वियसली मिडिल रेंज आएगी। इससे पहले केवल यूएसए, रशिया और चाइना के पास सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल्स थे। तो इस फोटो पे मत जाइए, ये सबमरीन लॉन्च्ड बैलिस्टिक मिसाइल्स है। तो के फोर कैसी है, अग्नि और के फोर में क्या फ़र्क है? के फोर एक बहुत एम्बिशियस प्रोग्राम था इंडिया का, जिसके तहत अगर ये मिसाइल ऑपरेशन में आती है तो एक बड़ी रेंज में इंडियन सबमरीन्स भी मारक क्षमता रख पाएंगे और इसके ऑब्वियसली इंडिया की नेवी को एक बहुत स्ट्रेंथ मिलेगी। तो एक सर्कुलर एरर प्रोबेबिलिटी का इस्तेमाल करते हैं और ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड है चाइनीज़ मिसाइल्स के मुकाबले में। तो किलर फोर यानी के फोर इसका नाम है, रेंज पैंतीस सौ किलोमीटर है और बीस हज़ार दो हज़ार के जी तक का वॉरहेड ये साथ में कैरी कर सकती है। न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल सिस्टम्स हैं, तो काफ़ी बड़ा रोल इंडियन नेवी में कर सकते हैं, ये निभा सकते हैं।